हेलो बच्चों, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी कक्षा चौथी की परिवेश अध्ययन की पाठ्यपुस्तक झरोखा के पाठ एक परिवार कल और आज के कुछ बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर की दोहराई करेंगे। प्रश्नोत्तर शुरू करने से पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और उसी के साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक, जिस परिवार में दादा दादी, चाचा चाची, ताऊ ताई व उनके बच्चे साथ मिलकर रहते हैं उस परिवार को क्या कहते हैं? देखो बच्चों, ऐसे परिवार को संयुक्त परिवार कहा जाता है। एक एकल परिवार होता है जिसमें माता-पिता व उनके बच्चे होते हैं, परंतु जिसमें दादा दादी, चाचा चाची, ताऊ ताई व उनके बच्चे साथ मिलकर रहते हैं उसे संयुक्त परिवार कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ख। प्रश्न संख्या दो, आपके पिताजी की बहन को आप क्या कहेंगे? यह तो आप सभी को मालूम ही होगा। चलिए विकल्प पढ़ते हैं। क बहन, ख सहेली, ग बुआ या फिर घ दीदी। क्या कहेंगे? वेरी गुड, बुआ। सही उत्तर है विकल्प ग। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन, जिस परिवार में दादा दादी, चाचा चाची, ताऊ ताई व उनके बच्चे मिलकर रहते हैं उसे संयुक्त परिवार कहते हैं, परंतु मेरे परिवार में मैं, मेरी बहन व मेरे माता-पिता रहते हैं, उस परिवार को हम क्या कहेंगे? तो बच्चों, अभी मैंने आपको बताया पहले प्रश्न में, तो उसे क्या कहेंगे? उस परिवार को एकल परिवार कहेंगे। इसका सही उत्तर है विकल्प क। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या चार, पिताजी की पत्नी को माता, दादाजी की पत्नी को दादी, ताऊ जी की पत्नी को ताई कहते हैं, चाचा की पत्नी को क्या कहते हैं? चलिए विकल्प पढ़ते हैं। क भाभी, ख मौसी, ग बुआ या फिर घ चाची। चाचा की पत्नी को क्या कहेंगे? चाची। वेरी गुड, सही उत्तर होगा विकल्प घ। प्रश्न संख्या पाँच, परिवार में विभिन्न समारोहों, त्योहारों के अवसर पर घरों में महत्वपूर्ण निर्णय कौन लेता है? क मुखिया, ख ताऊ, ग छोटा भाई या फिर घ दादी। तो बच्चों, महत्वपूर्ण निर्णय कौन लेता है? घर का मुखिया।
सही उत्तर होगा विकल्प क। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छह, दियों के त्योहार को दीपावली कहते हैं, रंगों के त्योहार को क्या कहते हैं? क होली, ख रक्षाबंधन, ग तीज या फिर घ दशहरा। यह तो सभी को मालूम ही होगा, रंगों का त्योहार होता है होली। सही उत्तर है विकल्प क। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या सात, आज विभिन्न त्योहारों उत्सवों पर प्लास्टिक व स्टील के बर्तनों में खाना परोसा जाता है। समीर के दादा दादी के समय में समारोह में, देखो बच्चों यहाँ पर यह है मिसप्रिंट है, यहाँ पीतल शब्द जो है यहाँ नहीं आएगा, पीतल शब्द आएगा यहाँ पर विकल्प क में। ठीक है, तो देखिए विकल्प पढ़ते हैं। क पीतल के बर्तनों में, ख श्री स्टील के बर्तनों में, ग लोहे के बर्तनों में या फिर घ पत्तलों में। तो समीर के दादा दादी के समय में समारोह में पत्तलों में क्या खाना परोसा जाता था। ठीक है, इसका सही उत्तर होगा विकल्प घ। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या आठ, परिवार में नए बच्चे के जन्म लेने पर माँ को क्या नया काम करना होता है? क खाना बनाना, ख कपड़े धोना, ग बच्चे की देखभाल करना या फिर घ सब्जी काटना। देखो बच्चों, यह सब काम क, ख और घ, ये काम तो पहले भी होते थे, पर बच्चे के जन्म लेने पर, नए बच्चे के जन्म लेने पर क्या बच्चे की देखभाल करना शुरू करना पड़ता है ना। तो इसका सही उत्तर कौन सा होगा? विकल्प ग। प्रश्न संख्या नौ, किसी व्यक्ति द्वारा धन कमाने का उद्देश्य से, यहाँ के आएगा बच्चों, कमाने के उद्देश्य से किए गए कार्य को क्या कहते हैं? क व्यवसाय, ख खेल, ग विवाह या फिर घ इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों धन कमाने के उद्देश्य से किए गए कार्यों को क्या कहते हैं? व्यवसाय कहते हैं। तो सही उत्तर है विकल्प क। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या ग्यारह है, होली का त्योहार किस बात का प्रतीक नहीं है? क भाईचारे का, ख लड़ाई का, ग सहनशीलता या फिर घ मिठाई का। तो बच्चों देखो, होली का त्योहार भाईचारे, सहनशीलता और मिठाई का, इन सभी का प्रतीक होता है, परंतु लड़ाई का प्रतीक नहीं होता। कोई भी त्योहार लड़ाई का प्रतीक नहीं होता। त्योहार खुशियां लाता है और भाईचारा एवं सहनशीलता सिखाता है। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प ख। प्रश्न संख्या ग्यारह है, इनमें से कौन सी विवाह से जुड़ी रस्म नहीं है? क सगाई, ख घुड़चढ़ी, ग मिलनी या फिर घ जन्मदिन। यह तो सभी को पता होगा। देखो, ये तीनों क, ख और ग, ये तीनों विवाह से जुड़ी रस्में हैं, परंतु जन्मदिन तो विवाह से जुड़ा नहीं है ना। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? विकल्प घ। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या बारह है, समीर के पिताजी क्या काम करते हैं? क डॉक्टर, ख किसान, ग अध्यापक, घ पत्रकार। मतलब यहाँ लिखा हुआ है कि समीर के पिताजी क्या हैं व्यवसाय से। तो बच्चों बताओ, याद है सभी को? वेरी गुड, पत्रकार। समीर के पिताजी पत्रकार हैं। इसका सही उत्तर है विकल्प घ। तो बच्चों आज के लिए इतने ही प्रश्नोत्तर काफी हैं। इससे अगली वीडियो में अगले पाठ के प्रश्नोत्तर की दोहराई करेंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।